नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिम इंडिया एजूकेशन यूटूब चैनल पे दोस्तों हिम इंडिया एजूकेशन एक बार फिस से आपके लिए जोब अप्डेट ले किया है और इस वाद जो हमारे जोब अप्डेट रहने वाली है वो सदार बलब भाई पटेल उनिवरसिटी जो की मंडी हमाचर परदेश में खोली गी है उससे रिगार्डिंग रहने वाली है तो किन के लिए ये नोटिविकेशन निकली है कैसे आप इसके लिए अप्लाई करेंगे कब इंटर्विव होंगे इसकी कम्प्लीट सच्चाब हम लोग इस वीडियो में करने जा रहे हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों ये 19 जुलाई 2022 की नोटिविकेशन है जिससे हम लोग आज आपको अपडेट करवाने जा रहे हैं तो यहाँ पे जो सदार पटेज उनिवरसिटी मंडी में वोक इन इंटर्विव निकाली गी है फोर गेस्ट फेकलिटी और यह जो वोक इन इंटर्विव होगी दोस्तों ये अकैडेमिक सेशन 2022 और 2023 के लिए ही कंड़क्ट होने जा रही है तो इसमें जो विकेंसी निकाली गी है वो गेस्ट फेकलिटी की ही विकेंसी रहेगी और इसके लिए जो qualification और eligibility criteria रहेगा वो as per UGC regulation 2018 रहने वाला है और different different post के लिए अलग अलग दिन जो एस्ट की वोकिल इंटर्विव रखे गी है तो environmental science, industry, chemistry, mca, botany, chemistry, zoology, physics और MBA और history के विद्यार्थियों के लिए इसमें guest faculty की जो विकेंसी निकाली गी है और आप देख सकते हैं स्क्रीन में कि environmental science की जो interview है वो 5 अगस्त को रखे गी है industrial chemistry की जो है वो 5 अगस्त को है और mca की guest faculty की भी 5 अगस्त को interview रखे गी है इसके लावा जो other department की vacancies रहेगी उन सब की जो interview रहेगी वो 10 अगस्त को रहेगी तो यह दोस्तो direct walk-in interview है जो की आपको एक इनके द्वारा application form प्रवाइड किया गया है इस application form को जो है आपने walk-in interview के दिन अपने साथ लेखे जाना है fill करके और इसको वहाँ पे submit करवाना है और direct आप interview में appear हो सकते है और इसके लिए जो term and condition इनके द्वारा बताएगी है कि जो eligibility है जैसे कि हमने पहले ही आपको बताया कि वो UGC regulation 2018 के accordingly रहने वाली है और इसमें जो है fix आपको एक honorarium दिया जाएगा लेचरार बेसिस पे और आप कभी भी जो है regularization permanent या position किसी भी regular position के लिए आप कभी भी धाविदारी पेश नहीं कर सकते है आपके पास कोई ride नहीं होगा यह पहले ही term and condition में बता दिये गया है और आपको किसी भी प्रकार का TADA जो है इसमें attend करने के लिए interview के लिए नहीं दिया जाएगा और इस post के लिए जो है दोस्तो retired teacher है वो भी guest faculty की post के लिए interview attend कर सकते है लेकिन यह सिर्फ as per UGC guidelines होगा और fifth number की जो condition है इसमें बताया गया है कि university reserve the right to alter the number of position कभी भी इस post को decrease और increase किया जा सकता है या फिर इसको abolish भी किया जा सकता है और sixth condition में बताया गया है कि guest faculty shall not be treated as regular teacher of the faculty guest faculty जो होगी उनको regular teachers की तरह जो है voting rights और BOD member को चैनित करने का जो है दिकार वो नहीं दिया जाएगा वो seventh condition में बताया गया है कि eligible candidate ही सुर्फ report करें work in interview के लिए साथ में ये by data form और अपने original documents को और self tested copies को साथ में लेके आएं interview के दिन और guest faculty को किसी भी परकार का जो allowance pension या graduate किसी परकार की नहीं दिये जाएगी तो ये भीविन भीविन पोस्टों की जो interview है दोस्तों अगस्त महीने में सदार पटेल युनिवरसिटी मंडी में conduct होने जा रही है और याद रखी का ये जो interview है academic session दो यर बाइस थे इसके लिए ही फिलाल conduct होने जा रही है इसकी PDF अगर आपको चाहिए आप हमारी website से download कर सकते हैं आप हमें facebook page पर follow कर सकते हैं या फिर आप हमें telegram पर हमें community education लिग के सर्च कर सकते हैं तो वहां से आपको इस सबकी PDF हल जाए गरेगी तो दोस्तों ये इस वीडियो में इतना ही जैसे ही और जोब अपडेट मिलेंगे हम लोग आपको उससे अपडेट करवाते रहेंगे अगर आप हमारी चैनल पर नहीं है तो हमारी चैनल को like, subscribe और हमारी वीडियो को share जरूर क जीगा, thank you for watching humanity education